Hello Indian football fans, welcome to another video of ISL TRANSFERMARKET. And if you are new to the channel, please make sure that you subscribe the channel and press on the bell icon. And also you can watch the video with English subtitles if you can't understand Hindi language. आज की पहली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है मोहन बगान सुपर जायंट्स फैंस के लिए। तो सुनने में आ रहा है कि मोहन बगान सुपर जायंट्स ने एक 24 ईयर ओल्ड ए लीग के प्लेयर में इंटरेस्ट दिखाया है और वो प्लेयर हैं Australian defensive midfielder Josh Nisbet. तो currently Josh Nisbet Central Coast Mariners के लिए खेल रहे हैं और ये वही क्लब है जिन्होंने उड़ीसा एफसी को फोर नील हराया था और उस मैच में भी जॉश निस्बेट ने एक असिस्ट प्रोवाइड किया था सेंट्रल कोस्ट मरीनर्स को। और मैं आप सभी को बता दूं कि जॉश की करंट मार्केट वैल्यू 3.6 करोड़ है और उनका कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो जाएगा ये आने वाले समर में सेंट्रल कोस्ट मरीनर्स के साथ, और इसलिए शायद ही मोहन बगान सुपर जायंट्स ने इंक्वायर इंक्वायरी की है उनके बारे में। अब देखने वाली बात रहेगी कि मोहन बगान सुपर जायंट्स जॉश की साइनिंग कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है हैदराबाद एफसी के 24 ईयर ओल्ड अब्दुल रबी से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि करंट सीज़न में अब्दुल रबी ने बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस किया होगा काफ़ी क्लब्स को, और करंटली सुनने में आ रहा है कि चार क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है अब्दुल रबी को साइन करने के लिए, क्योंकि अब्दुल रबी राइट फ्लैंक पे मल्टीपल पोजीशंस पे भी खेल सकते हैं, जैसे कि वो एज अ राइट बैक भी खेल सकते हैं, राइट मिडफील्ड में भी खेल सकते हैं और एज अ राइट विंगर भी खेल सकते हैं, और इसलिए काफ़ी क्लब्स इंटरेस्टेड है उनको साइन करने के लिए। हालांकि उन्होंने सिर्फ एक गोल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड किया है हैदराबाद एफसी के लिए ये सीज़न, लेकिन फिर भी इतने ज़्यादा क्लब्स इंटरेस्ट दिखा रहे हैं उनके अंदर, क्योंकि उनका स्किल काफ़ी अच्छा है, उनका बॉल कंट्रोल और फिर उसके बाद उनकी पेस काफ़ी अच्छी है, और इसलिए इतने क्लब्स इंटरेस्ट दिखा रहे हैं उनको साइन करने के लिए। हालांकि अभी तक क्लब्स का नाम तो बाहर नहीं आया है, लेकिन जैसे ही क्लब्स का नाम बाहर आता है मैं आप सभी को बता दूंगा। और एक और बात कि हैदराबाद एफसी ने उनका कॉन्ट्रैक्ट जनवरी में एक्सटेंड कर दिया था 2026 सीज़न तक, तो जो भी क्लब अब अब्दुल रबी को साइन करना चाहेगी उन्हें काफ़ी अच्छा ट्रांसफ़र भी पे करना पड़ेगा हैदराबाद एफसी को। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है पंजाब एफसी के 30 ईयर ओल्ड फॉरवर्ड जुअन मेरा से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि करंटली यानी कि लास्ट मैच में ही जुअन मेरा ने काफ़ी अच्छा गोल स्कोर किया था और करंटली ये सीज़न में उन्होंने चार गोल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड किया है पंजाब एफसी के लिए। और मैं आप सभी को बता दूं कि दो क्लब्स ने इंटरेस्ट दिखाया है जुअन मेरा को साइन करने के लिए, और वो दो क्लब्स है Northeast United FC और ईस्ट बंगाल एफसी। अब देखने वाली बात रहेगी कि ये दोनों क्लब्स में से कौन सी क्लब जुअन मेरा की साइनिंग कंप्लीट कर पाते हैं। और एक बात कि जुअन मेरा का कॉन्ट्रैक्ट पंजाब एफसी के साथ अभी ये समर में कंप्लीट हो जाएगा और जो भी क्लब उन्हें साइन करेगी वो as a free agent sign कर सकती है जुअन मेरा को। और मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी साइनिंग होगी क्योंकि जुअन मेरा काफ़ी ज़्यादा अंडररेटेड है, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है और उनका ड्रिबलिंग स्किल्स भी काफ़ी अच्छा है।
अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Kerala Blasters के 31 ईयर ओल्ड ग्रीक स्ट्राइकर दियामांताकोस से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि दियामांताकोस करंटली काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं Kerala Blasters के लिए। ये Indian Super league season में उन्होंने 14 मैचेस में 10 गोल स्कोर किया है और तीन असिस्ट भी प्रोवाइड किया है Kerala Blasters के लिए। और सुपर कप में भी उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था। उन्होंने तीन मैचेस खेलते हुए चार गोल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड किया था Kerala Blasters एफसी के लिए। और अभी मैं आप सभी को बता दूं कि करंटली एक र्यूमर निकल के आ रहा है कि East Bengal एफसी ने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया है दियामांताकोस को साइन करने के लिए और हमें next season Diamantakos East Bengal FC के लिए खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। और पहले से भी ये न्यूज़ निकल के आ रही थी कि शायद से Kerala Blasters दियामांताकोस का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड नहीं करेंगे, लेकिन अब देखने वाली बात रहेगी कि नेक्स्ट सीज़न हमें दियामांताकोस किस क्लब के लिए खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। हालांकि मैं अभी कहूँगा कि जो टॉक्स चल रही है East Bengal और Kerala Blasters के बीच में वो काफ़ी इनिशियल लेवल पे है, या फिर सिर्फ इंक्वायरी किया होगा East Bengal ने उनके अवेलेबिलिटी के बारे में, लेकिन अभी कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है, तो प्लीज़ इसको एक र्यूमर की तरह ही ट्रीट करें। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है ओडिशा एफसी के 25 year old Indian right back Laldinliana Renthlei से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि ये सीज़न उड़ीसा एफसी ने लालदिनलियाना को साइन किया था, लेकिन उनको उतना ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है उड़ीसा एफसी में। और प्रीवियसली जब वो जमशेदपुर एफसी के लिए खेलते थे तब उन्हें काफ़ी रेगुलर गेम टाइम मिलता था और वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी देते थे जमशेदपुर एफसी के लिए। लेकिन करंटली उड़ीसा एफसी में उन्हें गेम टाइम नहीं मिल रहा है। और अभी सुनने में आ रहा है कि उनके एक और फॉर्मर क्लब यानी कि Chennaiyin Fc ने इंटरेस्ट दिखाया है लालदिनलियाना को साइन करने के लिए। और एक और बात कि लालदिनलियाना का कॉन्ट्रैक्ट उड़ीसा एफसी के साथ 2026 सीज़न तक है, तो अब देखने वाली बात रहेगी कि लालदिनलियाना उड़ीसा एफसी के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट म्यूचुअली टर्मिनेट करते हैं या फिर Chennaiyin Fc उनको ट्रांसफ़र फ़ी पे साइन करती है। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Chennaiyin Fc के 22 year old Indian midfielder Jiteshwor Singh से रिलेटेड। तो जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि लास्ट सीज़न जीतेश्वर सिंह ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया था काफ़ी क्लब्स को, और करंटली ये सीज़न की बात करें तो उन्हें उतना ज़्यादा गेम टाइम नहीं मिल रहा है Chennaiyin Fc में। और मैं आप सभी को बता दूं कि Jiteshwor Singh as a central midfielder भी खेल सकते हैं और एज अ डिफेंसिव मिडफील्डर भी खेल सकते हैं, और इसलिए काफ़ी क्लब्स इंटरेस्टेड है उनको साइन करने में। हालांकि अभी तक क्लब्स का नाम बाहर नहीं आया है, लेकिन सुनने में आ रहा है कि तीन से चार क्लब्स इंटरेस्टेड है जीतेश्वर सिंह को साइन करने के लिए। और एक बात कि जीतेश्वर सिंह का कॉन्ट्रैक्ट Chennaiyin Fc के साथ 2025 सीज़न तक है, तो इसलिए अगर कोई क्लब इंटरेस्ट दिखाएगी या उनको साइन करना चाहेगी तो उन्हें शायद से काफ़ी बढ़िया ट्रांसफ़र फ़ी पे करना पड़ सकता है Chennaiyin Fc को। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय फुटबॉल।